दोस्तों, आप सबके बीच एक viral question लेकर आए हैं, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, देखते हैं कि आप इसका जवाब दे पाते हैं या फिर नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन ये है, इफ यानी यदि four plus two is equal to होता है twenty six, eight plus one is equal to होता है सेवेंटी नाइन और six plus five is equal to होता है triple one, then then seven plus three is equal to क्या होगा? यही है आपसे सवाल। क्या आप बता सकते हैं? 90% लोग इसमें फेल हैं भाई बताने में। चलिए बताइए, वीडियो को पॉज कीजिए और यहाँ seven plus three is equal to क्या होगा इसको सोच करके रखिए, बना करके रखिए और इस वीडियो को अंत तक देखिए और वेरीफाई कीजिए कि मेरा आंसर सही है या फिर नहीं। चलिए दोस्तों, अगर यहाँ पर रियलिटी में देखा जाए तो seven plus three equal to ten होगा, लेकिन यहाँ पर टेन आंसर होने वाला नहीं है। इसलिए क्योंकि यहाँ पर ये जो कंडीशन लिखे गए हैं, यहाँ पर जिस पैटर्न को फॉलो करके ये चीजें यहाँ पर दी गई हैं, उसी पैटर्न को फॉलो करके हमें seven plus three is equal to क्या होगा ये पता करना है। तो सबसे पहला काम है आपका पैटर्न को ढूंढना कि भाई यहाँ पर कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है, कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है। अगर आप पैटर्न को ढूंढ लिए तो ये चीज एकदम आसान हो जाता है आपके लिए, और ऐसे सवालों में पैटर्न को ही ढूंढना मेन काम होता है। क्लियर? ताकि भाई यहाँ पर जो पैटर्न है वही सेम पैटर्न यहाँ पर होना चाहिए, वही सेम पैटर्न यहाँ पर, ऐसा नहीं कि सबके लिए अलग-अलग पैटर्न। जो कॉमन पैटर्न होगा वही कॉमन पैटर्न यहाँ पर यूज होगा और आंसर हमें मिल जाएगा। सिंपल सी फंडा है। तो चलिए पैटर्न को ढूंढते हैं कि भाई क्या यहाँ पर है। चलिए यहाँ पर पार्टीशन खींचते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है, एक चीज बताइए, फोर माइनस टू, यहाँ पर देखिए मतलब दो अंक है, फोर और टू है, ठीक है। तो फोर में से अगर हम टू को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, टू आएगा, सिंपल सी फंडा है। फिर अब देखिए एट है और वन है, तो एट में से अगर वन माइनस करेंगे तो सेवन आएगा। फिर देखिए सिक्स और फाइव है, तो सिक्स में से फाइव को अगर माइनस करेंगे तो वन आएगा, ठीक है। अब एक चीज और, यहाँ फोर प्लस टू है, अगर रियलिटी में देखें तो four plus two is equal to six होगा। एट प्लस वन अगर रियलिटी में देखें तो eight plus one is equal to nine होगा। Six plus five is equal to क्या चीज होगा, इलेवन होगा। अब यहाँ पर एक चीज देखिए भाई, आप तो <laughs> यहाँ पर ढूंढ लिए होंगे कि आंसर क्या होने वाला है। देखिए यहाँ पर फोर में से टू घटाएं तो क्या हुआ, टू आया, वही टू को यहाँ पर इकाई अंक में लिखा गया है। क्लियर? फिर एट माइनस वन किया गया, एट माइनस वन तो सेवन आया, वही सेवन को यहाँ पर लिखा गया है। फिर सिक्स माइनस फाइव करके वन आया तो वन यहाँ पर लिखा गया है। उसके बाद में जो राइट साइड में आपको बच जा रहे हैं ये सब ऐड करके लिखा गया है, जैसे four plus two, four plus two equal क्या होता है सिक्स, वही सिक्स यहाँ पर लिखा गया। Eight plus one is equal to nine लिखा गया है, six plus five eleven. Clear? अब आपको पैटर्न मिल गया कि भाई इधर जो पहला डिजिट है वो माइनस करके लिखा गया है और उधर जो बच जा रही है वो प्लस करके लिखा गया है। तो बस उसी चीज को यहाँ पर फॉलो कर देना है। देखिए यहाँ पर क्या है, सेवन प्लस में थ्री है, बराबर में क्या हो जाएगा, सबसे पहला काम इसको माइनस करना पड़ेगा। तो seven minus three equal to क्या होगा, फोर होगा। क्लियर। अब यहाँ पर सेवन और थ्री अब ऐड करके लिखना पड़ेगा इसके राइट साइड में, तो सेवन और थ्री कितना हो जाएगा, टेन, तो यहाँ पर हो जाएगा टेन। दोस्तों यही हो जाएगा आपका क्या चीज, आंसर। ओके, तो जरा सा भी देर लगा। तो अगर ऐसे सवाल रहते हैं तो इसी तरह से आपको पैटर्न को ढूंढना है और वही पैटर्न जो है यहाँ पर यूज कर देना है, आंसर आपको मिल जाएगा। तो ये एक viral question था, फेसबुक व्हाट्सएप पर वायरल होते रहता है ऐसे क्वेश्चन, तो वही क्वेश्चन हम आप सबके बीच प्रस्तुत किए हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अब इसमें ज़्यादा टाइम पास करने की जरूरत नहीं है। आप इसको अगर चाहेंगे तो वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए अगर यहाँ पैटर्न की बात करें तो यहाँ देखिए एक्स, ऐसे मान के चलिए ए है और प्लस में यहाँ बी है, ठीक है। अब यहाँ पर स्टार या फिर मान के चलिए ए और बी के जगह पर यहाँ पर कौन सा पैटर्न फॉलो हुआ है, सबसे पहले ए में से बी को घटाया गया है, ए से बी को घटाया गया है, ये पहला डिजिट के लिए है और दूसरा डिजिट में क्या किया गया है भाई, ए प्लस बी किया गया है। तो ये पैटर्न फॉलो हुआ है। तो आप प्रूफ भी इस चीज़ को कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे यहाँ सेवन प्लस थ्री है तो यहाँ पर ये है और ये प्लस में ये बी है, ठीक है। तो A plus B, A plus B अगर करेंगे तो टेन होना चाहिए, A plus B is equal to यहाँ पर टेन होगा। फिर दोस्तों ए प्लस बी टेन क्यों होगा, क्योंकि सात और तीन दस, यहाँ पर ये वाला चीज लिखे हैं, है कि नहीं। तो ए प्लस बी टेन लिख दिए, फिर यहाँ पर A minus B, A minus B घटा करके क्या चीज लिखे थे, फोर, तो यहाँ पर फोर। अब ये दोनों समीकरण को सॉल्व करेंगे आप तो पाएंगे कि भाई सेवन और थ्री ही आपको मिल रहे हैं। ए और बी का मान यहाँ पर सॉल्व करके देख सकते हैं, प्लस बी माइनस बी कट जाएगा, यहाँ ए अरे हो जाएगा टू ए बराबर में, अब यहाँ देखिए जोड़ेंगे तो हर चौदह हो जाएगा, फिर दो एकम दो, दो सती चौदह, यानी ए का मान कितना आया, सात आया। इसी तरह से बी का मान क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। आप ए के जगह पर सात रख के देखिए तो बी का मान जो है सो तीन आ जाएगा। क्लियर। तो सेवन और थ्री इसका आंसर क्या होगा, राइट होगा। क्लियर, कोई दिक्कत वाली नहीं है। इस तरह से आप वेरिफिकेशन भी आप चाहेंगे तो कर सकते हैं। तो चलिए उतना करने की जरूरत नहीं है, अगर करेंगे तो ठीक है, नहीं करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।